हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को BBMKU यूनिवर्सिटी में आप सभी बच्चे FYUP Sem-1 और Sem-2 में आप सभी बच्चों के सिलेबस में बेसिकली मेंशन है AEC Hindi। AEC Hindi के सिलेबस में टॉपिक आपका अगर पल्लवन है तो पल्लवन आपके इस टॉपिक में मैं आपको कवर कराऊंगा। क्या होता है पल्लवन, पल्लवन की परिभाषा बताऊंगा, किस प्रकार से सवाल पेपर बनते हैं, ये तमाम बातें आज के सेशन में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको आज का हमारे ये सेशन पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा। और आप सभी बच्चों को देखिए जो भी क्लासेस हैं, चाहे ऑनर जो भी हो, वो उस कंप्लीट प्लेलिस्ट बना हुआ, प्लेलिस्ट पे जाकर सारे के सारे वीडियोस को देख के अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी करिएगा, ठीक है। देखिए क्या है, सबसे हम लोग जानते हैं पल्लवन क्या होता है। अगर इसे इंग्लिश में कहा जाए तो एम्पलीफिकेशन के नाम से आप इसे डिनोट कर सकते हैं, या फिर इंग्लिश में तो काम नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट हिंदी में लेकर चलता हूँ। क्या होता है देखिए, किसी भी क्या कर सकते हैं अगर हम लोग, अ, सुसंगठित या क्या है सुगठित एवं जो भी हमारे पास गुम्फित विचार हो गए हमारे, या अगर कहा जाए हमारे जो भाव है यानी हमारे जो बात विचार या जो भी रहते हैं उनको अगर हम विस्तार पूर्वक किसी को कहते हैं तो ये क्या कहलाता है, बेसिकली पल्लवन कहलाता है। और इंग्लिश में कहा जाए एम्प्लीफिकेशन मतलब ये होता है कि चीज को बढ़ा देना यानी बढ़ा चढ़ा के दिखाना। तो इस प्रकार हम लोग पल्लवन को एम्प्लीफिकेशन के टर्म में समझ सकते हैं। अगर लिखा जाए यहाँ से परिभाषा समझने की कोशिश करें, कम से कम शब्दों अथवा एक वाक्य में कहे अथवा लिखे गए भावों और विचारों में इतनी स्पष्टता नहीं होती। यानी अगर आपको कोई वर्ड दे दे, जैसे मान के चलते हैं कि वो अमीर है, इससे आप उसको जज कर सकते हैं कि चलिए वो एक प्रकार से उसके पास पैसा होगा, लेकिन अगर और भी दिमाग लाएं तो इसके लिए आपको कम से कम बहुत से शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसी के तहत देखिए बताया हुआ हमारे पास है कि एक सधे लेखक का बड़ा गुण यह होता है कि वो कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बातें लिखता है, यानी कम शब्दों का क्या करेगा लेकिन उससे अधिक से अधिक बातें वो लिख सकता है। और अंग्रेजी में इसे बेकॉन और हिंदी में कह सकते हैं जो पंडित हमारे रामचंद्र शुक्ल, ऐसे ही क्या है एक प्रकार के गद्य लेखक थे। कविता में तो इस प्रकार के लेखक जो कह सकते हैं लेखन की गुंजाइश अधिक है। जैसे आपको मालूम होगा कविता में देखिए बहुत सारी चीज रहता है, छोटा सा पंक्ति रहता है लेकिन उसमें भावार्थ बहुत सारा रहता है। जैसे यहाँ बताया हुआ किंतु जब गागर में सागर, जैसे बताया गया जैसी चेष्टा की जाती है तब उसमें साधारण लोगों के लिए अर्थ की स्पष्टता यहाँ पर नहीं रह जाती। ऐसी स्थिति में क्या बताई जा रही है कि जब भी विचार अथवा भाव के तार तार को अलग कर या कह सकते हैं अलग कर तारतम्य के साथ समझने के लिए कुशल व्याख्याता की आवश्यकता पड़ती है। इतना ही नहीं, हिंदी में कहा जाए ऐसी हजारों हमारे पास सूक्तियां हैं और कहावतें प्रचलित है जिनके ऊपर यहाँ या जगह जिनके अर्थ जो है ऊपर से तो स्पष्ट नहीं होते, लेकिन इनका अगर हम अर्थ विस्तार पूर्वक करें तो इनके भावों को हम लोग स्पष्ट कर सकते हैं। जैसे कि बताया हुआ यहाँ पर लेखन की इस क्रिया को हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग पल्लवन कहते हैं, और अंग्रेजी वर्णमाला या शब्दावली कहें तो मिनिएचर एसे के रूप में हम लोग जान सकते हैं, और हिंदी में लघु निबंध आप इसे कह दीजिए। तो भैया नाम एक ही चीज का है, बस समझने का पर्याय अलग अलग आपका हो सकता है। इसमें मूल वाक्यों में आए जो हमारे विचार सूत्र को सही सही अर्थ में यहाँ पर हमारे पास पकड़ने की चेष्टा की जाती है। यहाँ यह देखा जाता है कि जो छात्र है या व्याख्याता से किसी गंभीर तथ्य को कितनी बारीकी से और गहराई से उतर कर समझा जाता है और अपनी भाषा में वो इसे कितना दूर तक सुस्पष्ट कर सकता है। यानी कोई अगर चीज कही गई है तो आप उसे समझकर कितने अच्छे से लोगों को समझा सकते हैं, ये डिपेंड करता है लेखक को कितनी गंभीर से समझ के, या लेखक या छात्र छात्रा जो भी है वो उनको समझ के समझा सकता है। अब पल्लवन की देखिए यहाँ व्याख्या और साथ साथ हम लोग यहाँ भावार्थ समझने की कोशिश करेंगे। देखिए पल्लवन, व्याख्या और भावार्थ की जो हमारे पास तात्विक अंतर को समझ लेना हमें चाहिए। पल्लवन और व्याख्या दोनों में सन्निहित जो भाव होते अथवा विचार का क्या होता है, विस्तार होता है। किंतु पल्लवन जो होता है हमारे पास, पल्लवन है तो हम अपने लिए मातृभाषा भी होती है और इसी के तहत बताया हुआ है, किंतु भाषा या किसी की जो मातृभाषा होती है को बुरा मानना या समझना यह मनुष्यता नहीं होती, यह विद्या प्रेम नहीं बल्कि संकीर्णता और नीचता है। फिर अगर हर भाषा का अपना साहित्य होता है और साहित्य जो होता है वो मानव मात्र के प्रेम की वस्तु होती है। संसार के कोने कोने में अनगिनत भाषाएं बोली प्रचलित है, लिखी जाती है, जिसकी अपनी प्रकृति होती है और अपने ही उच्चारण होते हैं। ये सारी जो हमारी भाषा है वो सीखी जा सकती है। हजारों विद्यार्थी विदेशी भाषा या दूसरे की भाषाओं को अध्ययन करते हैं ताकि उनके साहित्य का ज्ञान आसानी से क्या प्राप्त किया जा सके। हर भाषा के साहित्य की अपनी एक विशिष्टता होती है, उस विशिष्टता से किसी भी देश की जो कह सकते हैं मानसिक अवधारणा या विलक्षणता है वो रहती है, हमें पता चलती है। इन सारी बातों को जानकारी के लिए विदेशी भाषाओं का अध्ययन करना जरूरी होता है। यह कोई बुरी बात तो नहीं है, अनेक भाषाओं का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि इससे जो होती है हमारी मानवीय दृष्टि जो होती है वो व्यापक रूप से विचार हमारे उदार होते हैं और अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध होते हैं वो हमारे दृढ़ होते चले जाते हैं। इसलिए विदेशी भाषा या दूसरे भाषाओं का विद्यार्थी होना ये कोई गलत बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन बताया हुआ हमारे पास यहाँ पर, लेकिन विदेशी भाषाओं या दूसरों की भाषाओं को यहाँ पर पढ़ने के लिए हमारे पास कुछ कंडीशन बताए गए हैं कि यहाँ पर आप सभी को अगर हमें विदेशी भाषा या दूसरे की भाषा पढ़ने के लिए पहले हमें अपनी राष्ट्रभाषा और मातृभाषा का जो ज्ञान है वो नितांत आवश्यक है। अपने भाषा में हमारे पास हृदय बोलता है और इससे हमारी माँ की ममता, राष्ट्रीय संबंधों का जो माधुर्य भाव है और अपने को जानने पहचानने की जो सरलता रहती है वो आराम से रहती है। अपनी भाषा में हमारा अपनापन भी रहता है और इसके लिए हमें विशेष श्रम नहीं करना पड़ता है, व्यर्थ की माथापेची भी नहीं करनी पड़ती और समय भी साथ साथ यहाँ हमारा बर्बाद नहीं होता है। हिंदी हमारी मातृभाषा है, इसके लिए इसके लिए इसे हम कह सकते हैं हमारे पास, इसके लिए व्यवहार में हमें इतनी सहजता यहाँ पर या कह सकते हैं और सुविधा का बोध नहीं होता, उतनी सहजता और सुविधा का बोध विदेशी भाषाओं में नहीं होता। कारण यही है हमारे पास कि हिंदी हम घर बाहर सभी जगह बोलते हैं, इसी से हम अपने मन के जो भी हमारे बात सोचते हैं वो हम दूसरे सामने कह सकते हैं, व्यक्त भी करते हैं, लेकिन विदेशी भाषा का हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसलिए यह तरह, इसलिए हर तरह की शिक्षा का जो माध्यम होता है, चाहे वो अन्य किसी भाषा की शिक्षा हो या कला कारीगरों की, अगर हम कोई विदेशी भाषा सीखते हैं तो हमें अपनी मातृभाषा और साथ साथ राष्ट्रभाषा के माध्यम में समझ आने चाहिए। इसलिए जब हम किसी दूसरी भाषा सीखते हैं तो मातृभाषा के मन में जो हम सोचते हैं वो उसी का अनुवाद होता है। इसलिए इसके बिना हम रह नहीं सकते। यह हमारे दैनिक जीवन के साथ घुली मिली है। जैसे दूध में पानी घुला रहता है, उसी तरह मातृभाषा में भी हमारी माँ का संस्कार, उसका प्यार और मिठास है। अतः अपनी भाषा जो है वो सर्वोपरि है। भाषा के अध्ययन में इसी का सर्वोच्च जो स्थान है वो हमेशा बना रहता है। यही कारण है कि सभी जो सभ्य देश है उनमें शिक्षा में मातृभाषा के माध्यम से हमेशा दिया जाता है। जैसे हमारे भारत के अगर कहा जाए मातृभाषा या फिर मोस्टली भाषा बोली जाती है वो हिंदी है। हिंदी क्या है, लोगों एक ऐसी भाषा है जिसके थ्रू लोग आराम से बात विचार अपने मन के भाव को सामने रखते हैं ताकि सब लोग भी समझते हैं इस भाषा को। ठीक है, अगला हमारे बताया हुआ है कि विदेशी भाषा सीखी जा सकती है पर वो अपने कभी नहीं हो सकती, वो मस्तिष्क की वस्तु हो सकती है, हृदय के हृदय की जो हमारी वाणी है वो कभी भी नहीं हो सकती है। उसमें माँ की ममता, पिता का प्यार, पड़ोसियों का स्नेह और हमारे मन या हमारे देश का दर्द उसमें नहीं हो सकता। आज अंग्रेज हम पर जबरदस्ती लदी है अंग्रेजी, क्योंकि हम लोग सीखने कह सकते हैं, हमें अगर इंटरनेशनल रिलेशन अच्छे रखने हैं तो हमें सीखना पड़ता है। फल यह है कि लाखों विद्यार्थी अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं। लादी गई कोई भी जो भी विदेशी भाषा समाज और देश के स्वाभाविक कह सकते हैं विकास में यह हमेशा बाधक सिद्ध होती है। फिर भाषा तो अन्य विद्यार्थियों को जानने का एक कह सकते हैं माध्यम होता है, अपने भाव प्रकट करने का एक जरिया है। बचपन की जानी समझी मातृभाषा को अपनी पढ़ाई लिखाई या काम कारोबार का माध्यम ना बनाकर अंग्रेजी को यहाँ पर बताया हुआ, अंग्रेजी को बनाने में, अंग्रेजी सीखने में हमें 10-12 वर्ष लगभग बीत जाते हैं। आज अंग्रेजी को माध्यम रखने के लिए देश के हर विद्यार्थी यानी इस देश के लगभग 10 से 12 वर्ष बर्बाद हो रहे हैं। क्या इस बर्बादी का को भी देशभक्ति में गिना जाए? आप खुद इसमें विचार अपने रखना चाहे तो यहाँ पर रख सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा पलवन टॉपिक कंप्लीट होता है। कैसा लगा आज का ये टॉपिक हमारा जरूर बताइएगा। इससे पहले भी देखिए हमारे जो एसी के क्लासेस है, चार या पांच क्लासेस में भी शायद अपलोडेड होंगी यूट्यूब पे, आपने देखा नहीं है तो देख लीजिए। अभी आपने सेमेस्टर वन में एसी रखा होगा हिंदी, तो आपको सेमेस्टर टू में इंग्लिश पढ़ा होगा। कोई बच्चा सेमेस्टर टू में हिंदी रखा हुआ है तो आपने सेमेस्टर वन में इंग्लिश रखा होगा। इस प्रकार देखिए एसी पेपर आपका हर सेमेस्टर लगभग चेंज होता रहता है। तो फिलहाल कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा, पसंद आया तो लाइक और शेयर करने का मत करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।